Infinix ने इंडिया में लॉन्च किया है अपना अभी तक का सबसे बेहतरीन smartphone infinix zero ultra 5G। अगर आप लोग 5G smartphone by करने जा रहे हैं 2023 के अंदर तो यार ये स्मार्टफोन मुझे लगता है कि आप लोगों के लिए सबसे बढ़िया स्मार्टफोन रहने वाला है। अगर आप लोग फीचर्स देखते हैं, स्पेसिफिकेशंस देखते हैं, कैमरा सेटअप देखते हैं तो इस स्मार्टफोन के अंदर सब कुछ आप लोगों को बहुत ही कमाल का देखने को मिल रहा है। इस वीडियो में बात करने वाले हैं infinix zero ultra 5G के सभी फीचर्स के बारे में और कैमरा सेटअप मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाने वाला हूँ टेस्टिंग के साथ कि किस तरीके के आप लोगों को यहाँ पर फ़ोटोज़ देखने को मिल जाते हैं इस स्मार्टफोन के अंदर। तो बात करें सबसे पहले हम डिस्प्ले के बारे में, तो आप लोगों को 6.8 इंच की full H D plus curve AMOLED display देखने को मिल जाती है। जी हाँ, 6.8 इंच की full H D plus curve AMOLED display आप लोगों को देखने को मिल जाती है। अगर आप लोग YouTube, Amazon Prime Video पर, Netflix पर, Hotstar पर वीडियो कंटेंट ज़्यादा देखते हैं तो काफ़ी बढ़िया मज़ा आप लोगों को वहाँ पर आने वाला है। ब्राइटनेस भी काफ़ी अच्छी आप लोगों को स्मार्टफोन के अंदर देखने को मिल जाती है और रिफ्रेश रेट की बात करें तो काफ़ी बढ़िया रिफ्रेश रेट आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाता है। ओएस के बारे में बात करें तो आप लोगों को infinix zero ultra 5G के अंदर एंड्रॉयड 12 का सपोर्ट मिल जाता है इन्फिनिक्स के XOS 12 के साथ, जो कि काफ़ी बढ़िया मुझे यहाँ पर लग रहा है। अब बात करें infinix zero ultra 5G के अबाउट सेक्शन के बारे में, तो यहाँ पर आप लोगों को दोस्तों जो स्मार्टफोन के अंदर चिपसेट देखने को मिलता है वो MediaTek Dimensity 920 SoC का एक 5G chipset देखने को मिलता है। जी हाँ, काफ़ी बढ़िया चिपसेट है। अगर आप लोग यहाँ पर गेमिंग वगैरह करते हैं तो बहुत बढ़िया मज़ा आप लोग को आने वाला है। हीटिंग की प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगी, काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाता है और भी कई सारे बेहतरीन फीचर आप लोग को स्मार्टफोन के अंदर देखने को मिल जाते हैं। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि कैमरा सेटअप आप लोगों को किस तरीके का देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले आप लोगों को बता देता हूँ कि पीछे की तरफ आप लोगों को ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जहां पर 200 मेगापिक्सल का जो प्राइमरी सेंसर है वो आप लोगों को मिलता है। साथ में आप लोगों को 13 मेगापिक्सल का जो अल्ट्रा वाइड सेंसर है वो आप लोगों को मिलता है। प्लस में आप लोगों को 2 मेगापिक्सल का मैक्रो भी देखने को मिल जाता है। और काफ़ी सारे मोड यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं, film, video, AI camera, beauty, portrait, super night mode, काफ़ी अच्छे अच्छे मोड आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं। सेल्फी के बारे में बात करें तो आप लोगों को फ्रंट में 32 मेगापिक्सल का जो सेल्फी कैमरा है वो आप लोगों को देखने को मिल जाता है। तो कुछ एक फ़ोटोज हमने यहाँ पर क्लिक किए हैं, काफ़ी बढ़िया फ़ोटोज आ रहे हैं। फ्रंट कैमरा से हमने फ़ोटोज लिए हैं और बैक कैमरा से भी हमने काफ़ी सारे फ़ोटोज यहाँ पर निकाले हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पर फ्रंट कैमरा के बारे में कि किस तरीके के आप लोगों को यहाँ पर फ़ोटोज़ देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर फ़ोटो की क्वालिटी के बारे में बात करें तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी आ रही है, लेकिन मुझे लगता है कि कुछ और यहाँ पर सुधार हो सकता था इस क्वालिटी के अंदर, लेकिन ठीक ठाक है, आप लोगों को काफ़ी बढ़िया सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। तो सेल्फी कैमरे के बारे में बात करें तो मुझे लगता है कि ठीक ठाक है, मतलब कि आप लोग अगर बाई करते हैं तो सेल्फी आप लोगों को काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर मैंने अपना जो एक फ़ोटो यहाँ पर क्लिक किए थे और काफ़ी बढ़िया फ़ोटोज आ रहे थे सेल्फी कैमरा से। अगर यहाँ पर हम देखते हैं कि पिक्सल काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर अच्छे आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं।
बैक कैमरा सेटअप के बारे में बात करें तो पीछे की तरफ जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि 200 मेगापिक्सल का आप लोगों को प्राइमरी सेंसर देखने को मिल जाता है। और मैं आप लोगों के लिए एक बार बता देता हूं कि मैंने अभी तक यहां पर इन्फिनिक्स के 5 से 6 स्मार्टफोन यूज किए हैं और मुझे अभी तक इससे बढ़िया जो कैमरा सेटअप है वो किसी भी स्मार्टफोन में नहीं देखने को मिला है। इस समय मैं इन्फिनिक्स का नोट 12 प्रो 5G use कर रहा हूं, जिसमें आप लोगों को 108 मेगापिक्सल का जो कैमरा है वो देखने को मिल जाता है। लेकिन इस स्मार्टफोन के अं-, अंदर infinix zero ultra 5G के अंदर आप लोगों को बहुत बढ़िया कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। पीछे की तरफ काफ़ी बढ़िया कैमरा सेटअप है स्मार्टफोन का। तो अगर आप लोग कैमरा सेटअप के लिए स्मार्टफोन को ले रहे हैं तो बहुत बढ़िया स्मार्टफोन है यार। उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये इसका प्राइस है। फ्लिपकार्ट पर 25 दिसंबर को पहली सेल लगने वाली है, वहां से जाइए और इस स्मार्टफोन को जल्दी से बाई कीजिए क्योंकि काफ़ी बढ़िया ये स्मार्टफोन आप लोगों के लिए रहने वाला है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप पर। तो आज का वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।